Hello everyone, welcome to 5G EDUCATORS YouTube channel. तो गाइस आज के इस tutorial में मैं आपको सिखाने जा रहा हूं openshot video editor, जो कि बिल्कुल free, open source और award winning software है, जो कि आप अपने लिनक्स, विंडोज़ या मैक के लिए यूज़ कर सकते हैं। लिंक मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दी है, सिंपल वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। सो गाइस सब्सक्राइब कर लें 5G EDUCATORS YouTube channel को and let's begin this video fast and quick. जी हाँ गाइस, तो इंस्टॉलेशन करने के बाद जैसे ही आप अपने openshot video editor को ओपन करते हैं तो हमारे पास ये इंटरफेस अवेलेबल होगा आपके pc पर। तो गाइस हमारे पास सबसे पहले है फाइल। फाइल में हमारे पास देखते हैं न्यू प्रोजेक्ट की ऑप्शन है, यानी कि आप एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद है ओपन प्रोजेक्ट, यानी कि आपने अगर एक प्रोजेक्ट को सेव किया हुआ है तो यहाँ से आप उसको आके ओपन भी करवा सकते हैं, सेव भी कर सकते हैं, सेव एज भी कर सकते हैं, यानी कि सेव उसी प्रोजेक्ट को कर सकते हैं। सेव एज से मुराद कि आप डिफरेंट और डिफरेंट नाम से और डिफरेंट लोकेशन से आप अपने पर एक ही प्रोजेक्ट को सेव एज भी करना चाहते हैं डिफरेंट नेम से और लोकेशन से। इसके बाद है इंपोर्ट फाइल्स। इंपोर्ट फाइल्स का क्या मतलब है वो भी मैं अभी आपको सब ये चीज़ें जो हैं वो कवर करके दिखा देता हूँ, जो हमारी टूल बार पे यहाँ पे बनी हुई हैं, ये फाइल में मौजूद हैं, ठीक है। इसके बाद एडिट में हमारे पास देखते हैं अनडू रीडू की ऑप्शंस हमारे पास मौजूद हैं। इसके बाद टाइटल है, यहाँ पे आप टाइटल वगैरह क्रिएट कर सकते हैं। व्यू में हमारे पास है, व्यू में हम देख लेते हैं, व्यू है व्यू टूल बार। अगर इस पर क्लिक कर देते हैं तो हमारी टूल बार जो है वो ख़त्म हो जाएगी, लेकिन हमें टूल बार चाहिए है तो आपने व्यू पे जाना है और व्यू टूल बार पे क्लिक कर देनी है। फुल स्क्रीन के लिए आप F11 भी यूज़ कर सकते हैं या आप यहाँ से फुल स्क्रीन भी यूज़ कर सकते हैं। F11 use करेंगे तो हमारी जो है वो स्क्रीन कम हो जाएगी, यानी कि मिनिमाइज हो जाएगी। तो इसके बाद हमारे पास देखिए व्यू में हमारे पास है simple view, advanced view, unfreeze view. यहाँ पे अगर आप एडवांस व्यू में करते हैं तो हमारे पास कुछ व्यू जो है वो चेंज हो जाएगा, लेकिन आपने क्या करना है कि आपने इसको रहने देना है सिंपल में ताकि आप इजीली वीडियोस को एडिट कर सकें। तो गाइज व्यू में हमारे पास, व्यू के बाद हमारे पास वही चीज़ें जो फाइल मेन्यू में मौजूद थी वो हमारे पास नीचे यहाँ पे मौजूद है। न्यू प्रोजेक्ट, अगर आपने कोई प्रोजेक्ट जो है वो नया अपना न्यू शुरू करना है तो आपने न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करनी है। अगर आपने वही प्रोजेक्ट ओपन करवाना है जो आपने कोई प्रोजेक्ट ऑलरेडी सेव किया हुआ है, यानी कि आपने openshot video editing करते वक्त आपने प्रोजेक्ट को सेव कर लिया, अब उसको आप ओपन करवाना चाहते हैं तो प्रोजेक्ट पे क्लिक करें और जिस जगह पे आपने उसको सेव करवाया है उस फाइल को आपने openshot प्रोजेक्ट के नाम से इसकी हमारे पास एक्सटेंशन भी है, उसको आपने सेव करके ओपन भी कर लेना है, ठीक है। आप ओपन इससे इजीली कर सकते हैं। इसके बाद हमारे पास है सेव प्रोजेक्ट की ऑप्शन, यानी कि आप इस अपने करंट प्रोजेक्ट को सेव करना चाहते हैं तो आपके पास यहाँ पे सेव प्रोजेक्ट की ऑप्शन है, अनडू रीडू की ऑप्शन है, यहाँ पे है इंपोर्ट फाइल्स, इस पे आपने करनी है क्लिक। जैसे आप इंपोर्ट फाइल्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप अपनी वीडियो को ऐड कर सकते हैं, आप अपनी पिक्स को ऐड कर सकते हैं, जो भी चीज़ आप यहाँ पे ऐड करवाना चाहें आप यहाँ पे सिंपली ऐड कर सकते हैं। मैंने अपनी वीडियो को एक कर लिया ओपन, तो वो हमारे पास शो ऑल में प्रोजेक्ट फाइल्स पे देखें तो हमारे पास शो ऑल, शो ऑल लिखा हुआ है, वीडियोस लिखा हुआ है, ऑडियोज़ लिखा हुआ है, इमेजेस लिखा हुआ है। वीडियो में हमारे पास हमारी वीडियो आ गई है, आप इसको शो ऑल पे ही रहने दें।
इसके बाद हमारे पास देखें तो लिखा हुआ है चूज़ प्रोफाइल, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग है। चूज़ प्रोफाइल पे आपने क्लिक करनी है। जैसे ही आप चूज़ प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे हमारे पास प्रोफाइल लिखा हुआ है H D seven twenty P thirty F P S. Seven twenty P यानी कि आपकी एच डी वीडियो है सेवन ट्वेंटी पिक्सल्स में और थर्टी फ्रेम्स पर सेकंड है। इसको आपने क्लिक करनी है और इसको आपने लेके चले जाना है टेन एटी पी, ठीक है, ten eighty P thirty pixels, ये यूट्यूब के लिए स्टैंडर्ड है। Ten eighty P thirty F P S यानी कि फ्रेम्स पर रेट पर सेकंड। तो हमारे पास ये आपने सेटिंग्स करने के बाद इसको कर देना है क्लोज, आपकी प्रोफाइल जो है वो सेव हो जाएगी। यहाँ पे हमारे पास है फुल स्क्रीन की ऑप्शन और एक्सपोर्ट वीडियो करने की ऑप्शन। ये चीज़ें हमने, मैं आपको जैसे बता चुका था कि हमारे पास टूल बार में वो तमाम चीज़ें यहाँ पे अवेलेबल थी, इसलिए मैंने आपको ऊपर नहीं बताया था। तो अब आपने इस वीडियो पर क्या करना है कि इसको आपने ट्रैक में लेके जाना है। ट्रैक क्या होता है, हमारे पास नीचे देखें तो हमारे पास ये काफ़ी ट्रैक बने हुए हैं, एक दो तीन चार पाँच ट्रैक बने हुए हैं। इसको अगर आप डिलीट करना चाहें तो आप इस पर राइट क्लिक आके करें और इसको आप सिंपल रिमूव कर सकते हैं। इसी तरह आप और भी जो है वो ट्रैक ऐसे ही रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ से अपने ट्रैक्स को रिमूव कर सकते हैं, कम कर सकते हैं। ये दो ट्रैक्स हमारे पास रह गए हैं, ठीक है। इन दो पे आप वर्किंग करके मैं आपको दिखाता हूँ। अगर आप ट्रैक ज़्यादा करना चाहते हैं तो टाइमलाइन के नीचे लिखा हुआ है ऐड ट्रैक, यहाँ पे ऐड ट्रैक करें तो हमारे पास ट्रैक जो है वो ऐड हो जाएगा और सिंपल आप इसको रिमूव भी कर सकते हैं। तो आपने इस वीडियो को सिंपल ऐसे पकड़ के ड्रैग करना है ट्रैक पर। जैसे आप इसको ट्रैक पर ड्रैग करेंगे हमारे पास ये देखें कि हमारी जो वीडियो है वो हमारे ट्रैक पे आ गई है। अब आप इसको प्ले करना चाहते हैं तो आपने इस प्ले बटन पे क्लिक करनी है। अगर फास्ट मूव करवाना चाहते हैं तो आपने फास्ट मूव पे आपने क्लिक करनी है, तो हमारी जो वीडियो है वो फास्ट मूव करना शुरू कर देगी। मैं भी साउंड को कर लेता हूँ बंद ताकि आपको वीडियो एडिटिंग में कोई भी इशू ना आए, आप यहाँ से कर लें, इजी करें ताकि आपको साउंड की वजह से कोई प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। तो गाइज़ यहाँ पे आप यहाँ पे आप क्या ऐड ट्रैक कर सकते हैं। इसके बाद हमारे पास आप आपने वीडियो इंसर्ट कर ली है। सबसे पहला काम हमारा क्या होता है कि मैं अभी देखें आप यहाँ पे आके मैं बैठ रहा हूँ, ठीक है। आप सोचें कि ये बहुत दूर दूर हमारे पास ये सेकंड्स हमारे पास जा रहे हैं, बहुत स्लो हमारी ट्रैक जो है वो वर्क कर रहा है। ट्रैक पे ये हमारा जो टाइम लाइन है ये बहुत स्लो वर्क कर रही है। तो आपने क्या करना है कि इसको थोड़ा सा आपने कम कर लेना है। यहाँ पे लिखा हुआ है पाँच सेकंड, यहाँ पे गौर करें तो लिखा हुआ है पाँच सेकंड। हर जो एक पॉइंट है उससे दूसरे पॉइंट में कितना फ़र्क है, पाँच सेकंड का फ़र्क है। आप इनको ज़्यादा कम करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे कम कर सकते हैं। अगर आप इस फासले को यानी कि कम करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे ऐसे इसको थ्री फोर्टी एट सेकेंड्स बाद हमारा आए तो आपने इसको क्या करना है कि आपने तकरीबन इसको फिफ्टीन सेकंड पे कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास फिफ्टीन सेकंड बाद हमारा जो है वो न्यू यहाँ पे हमारे पास ज़ीरो सेकंड है, ज़ीरो सेकंड के बाद हमारे पास फिफ्टी सेकंड शो हो रहे हैं, उसके बाद थर्टी सेकंड शो हो रहे हैं, इसके बाद फोर्टी फाइव। ये चीज़ आपको मैं समझा रहा था। इसको आपने टेन सेकंड पे कर लेना है। अगर आप जूम करना चाहते हैं अपने ट्रैक को, अगर आप क्लोज जाके एडिटिंग करना चाहते हैं तो ये आपने ऐसे, ठीक है, इस पर वर्किंग करनी है। तो आप सबसे पहले देखें कि मैं यहाँ पे जब आया, यहाँ तक मैंने पहले आके चेयर पे बैठा हूँ, माइक सेट किया है। अगर मैं चाहता हूँ कि इससे पीछे वाली वीडियो रिमूव हो जाए, ठीक है, तो उसको आपने क्या करना है, इरेजर टूल को यूज़ करना है। हमारे पास लिखा हुआ है रेजर टूल, ठीक है, इसको आपने क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये आपका टूल जो है, ये हमारे पास देखें कि इरेजर टूल जो है वो यहाँ पे आ रहा है। आपने वहाँ पे जाके सिंपल क्या करना है कि जहाँ से आप इसको कट करना चाहते हैं वहाँ पे जाके आपने इरेजर टूल पर क्लिक करनी है, तो हमारा जो है वो वीडियो दो पार्ट्स में हो जाएगी। अभी मैं इरेजर टूल को डिसलेक्ट करता हूँ तो ये वाली जो वीडियो है ये मेरी फजूल वीडियो है, इसको आपने क्या करना है कि सिंपल डिलीट कर देना है, ठीक है। रिमूव क्लिप यहाँ पे क्लिक करें या आप सिंपल डिलीट की की मदद से भी इसको रिमूव कर सकते हैं। अब हमारी वीडियो जो है वो बिल्कुल स्टार्टिंग पे आ गई और बिल्कुल ठीक है, ठीक है। ये चीज़ थी कि आप किस तरह अपनी वीडियो को ट्रिम कर सकते हैं या स्प्लिट कर सकते हैं। यहाँ पे अगर सोचें कि अगर मैं यहाँ से मिस्टेक करता हूँ, यहाँ से लेके यहाँ तक, यानी कि मैं बोलते हुए कुछ गलत बोल देता हूँ, तो उसको कैसे रिमूव करना है, आपने क्या करना है कि नेक्स्ट लिखा हुआ है, ये देखें ऐड मार्कर, आपने मार्कर पे क्लिक करनी है। यहाँ पे आपने ऐड मार्क हो जाएगा। यहाँ पे देखें कि वो एक ब्लू सी एक छोटी सी आ गई। यहाँ से लेके मैंने मिस्टेक की है यहाँ तक, अभी मैं देख दिखा देता हूँ आपको, यहाँ तक, यहाँ पे भी आपने मार्क ऐड कर देना है। अब दो मार्क्स मेरे पास लग गए, एक ये और एक ये। यहाँ इनके दरमियान में जो वीडियो है उसको मैं डिलीट करवाना चाहता हूँ। रेजर टूल को आपने पकड़ना है और मार्क के सामने आके आपने सिंपल इसको कर देना है ऐसे। एक दफ़ा आपने क्लिक करनी है तो आपकी वीडियो वहाँ पे दो पीसेस में हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करनी है तो हमारी वीडियो जो है वो डिवाइड हो जाएगी, ठीक है। आप रेजर टूल को डिसलेक्ट करें, इस पर आके आप सेलेक्ट करें और इसको कर दें डिलीट, ठीक है। इसको आपने रिमूव क्लिप करना है तो हमारे पास ये जो रिमूव हो जाएगा क्लिप। अब हमारी जो वीडियो है देखने के लिए हमारे देखने को हमारे दो पीस अलग हैं, लेकिन जब इस को प्ले करेंगे तो हमारा ये एक ही पीस है, ठीक है। इस पर आप ट्रांजिशंस वगैरह अप्लाई करेंगे तब ही ये फ़र्क आएगा। अब हम देखते हैं कि यहाँ पे हमारे पास अगर ये मेरी वीडियो शुरू होती है, मैं चाहता हूँ इस पर थोड़े से इफेक्ट्स नज़र आएँ, थोड़ी सी ट्रांजिशन नज़र आए, थोड़े से इफेक्ट, कलरिंग के इफेक्ट ऐड करना चाहते हैं तो हमारे पास प्रोजेक्ट फाइल है, इसके बाद है इफेक्ट्स। इफेक्ट्स में हमारे पास है, देखें कि ब्राइटनेस एंड कंट्रास्ट है, आप ब्राइटनेस ऐड कर सकते हैं। इसके बाद आप अपनी वीडियो को ब्लर कर सकते हैं। अभी मैं आपको यूज़ करके दिखा देता हूँ। अभी मैं कहता हूँ कि आप ब्राइटनेस को इंक्रीज़ करना चाहते हो तो आपने क्या करना है कि इसको पकड़ना है, ड्रैग करना है और अपने क्लिप पे ला के छोड़ देना है। जैसे आप छोड़ देंगे तो आपकी जो ब्राइटनेस है उसमें आप यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ब्राइटनेस को आप यूज़ कर सकते हैं। प्रॉपर्टीज़ पे आप क्लिक करें, देखें कि दोबारा मैं आपको ये समझाता हूँ। आपने क्या करना है कि यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ पे आके क्लिक करनी है, ठीक है। कंट्रोल आई, यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ पर क्लिक करेंगे, हमारी ब्राइटनेस यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो है, इसकी वैल्यू जो है वो आप अप कर सकते हैं, ठीक है।
यहाँ पे आप क्लिक करके आप सिंपल इसको क्या कर सकते हैं कि पाँच परसेंट हाई कर सकते हैं, या यहाँ से आप इसको सिंपल लो भी कर सकते हैं, ठीक है। सिंपल इस पर आके आपने इसको ड्रैग करना है, इधर एक अपनी लेफ़्ट क्लिक को प्रेस करके आपने ऐसे करना है तो आपकी जो ब्राइटनेस है वो कम ज़्यादा हो जाएगी। यहाँ से कंट्रास्ट जो भी हमारी वो भी कम ज़्यादा यहाँ से हो जाएगी, ठीक। इसके बाद अगर आप ट्रांजिशन इस पर अप्लाई करना चाहते हैं, यानी कि आप ट्रांजिशन अप्लाई करना चाहते हैं दो वीडियोज़ के दरमियान, हमारे पास देखें कि यहाँ पर मैंने ट्रांजिशन अप्लाई कर दी, इसके बाद ट्रांजिशन के बाद अगली वीडियो चलेगी, ये हम देखें ऐसे, ये हमारी ट्रांजिशन। अगर आप इसकी थोड़ा सा कम करना चाहते हैं तो आपने प्रॉपर्टीज़ में जाना है, वही तरीका, और यहाँ से आपने क्या करना है कि इसकी जो स्टार्ट पोजीशन है उसको आपने थोड़ा सा डिक्रीज़ कर देना है, ठीक है। सर्कल आउट हमारे पास यहाँ पे देखें कि एंड जो है वो टेन है, आपने इसकी ड्यूरेशन जो है वो कम कर देनी है और इसको आपने यहाँ पे लेके आना है, ठीक है। अब इसको हम प्ले करके देख लेते हैं। आपने यहाँ से जो ड्यूरेशन लिखा हुआ है, एंड ड्यूरेशन और एंड, यहाँ पे आपने यहाँ पे फ़र्क करना है, ठीक है। और इसको अभी हम प्ले करके देखते हैं तो हमारी वीडियो जो है वो इस तरह आ जाएगी, ठीक है। अब आप देखें कि स्पीड से हमारे पास ये वर्क कर रहा है, ठीक है, हो गया। यहाँ पे हम व्यू करते हैं और सिंपल आप व्यू को सिंपल व्यू में लेके आ सकते हैं। ये चीज़ हो गई हमारे पास। ट्रांजिशन भी हमने अप्लाई कर ली, यहाँ पे कई ट्रांजिशन हमारे पास पड़ी हुई हैं, ठीक है। शो ऑल और कॉमन जो है वो भी आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास काफ़ी ट्रांजिशंस हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम देखते हैं तो हमारे पास इफेक्ट्स हो गए हैं, वो भी मैंने आपको सिखा दिया। लेकिन अब हमारे पास एक और चीज़ है जो आपको मैं सिखा देता हूँ। आपने वीडियो पे आके करनी है अपनी क्लिप पे, ये मेरे पास क्लिप है, इस पे आप पे आपने करनी है राइट क्लिक। जैसे आप राइट क्लिक करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे कॉपी लिखा हुआ है, कॉपी क्लिप इफेक्ट, या आप अपने क्लिप को कॉपी करना चाहते हैं, डुप्लीकेट करना चाहते हैं तो कंट्रोल सी और वी करेंगे तो आपके क्लिप जो है वो डुप्लीकेट हो जाएगा। कंट्रोल सी किया और कंट्रोल वी किया तो हमारे पास डुप्लीकेट हो गया। इसको मैं भी सिंपल डिलीट कर देता हूँ। इसके बाद अगर आप देखें तो फेड यहाँ पे लिखा हुआ है स्टार्ट ऑफ फेड। फेड का क्या मतलब होता है कि थोड़ी सी पहले वीडियो ब्लैक हो और उसके बाद वो शो होना शुरू हो जाए। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने देखें कि फेड को क्या किया कि यहाँ पे मैंने फेड को start of the clip, fade को स्लो जो है वो अप्लाई कर दिया, ठीक है, स्लो। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये देखें कि ब्लैक हो गया, ठीक है। अब इसको अगर आप प्ले करके देखें तो सबसे पहले फेड ब्लैक होगी, उसके बाद स्क्रीन जो है वो वाइट होगी, ठीक है। अगर आप इसको एंड पे अप्लाई करना चाहते हैं कि आपकी वीडियो जो है वो आहिस्ता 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 मदम हो जाए, ख़त्म हो जाए, तो आप क्या करें कि फेड को एंड पर अप्लाई करें, स्लो कर लें। यहाँ पे हमारे पास फेड जो है वो अप्लाई हो चुका है। यहाँ पे देखें तो हमारी जो वीडियो है, अगर मैं ट्रांजिशन को रिमूव कर दूँ तो आपको समझ आ जाएगी। तो ट्रांजिशन को मैंने यहाँ से रिमूव कर दिया है। तो गाइज़ यहाँ पे देखें कि अब मैंने यहाँ पे अप्लाई किया है, यहाँ पे मैंने फेड को अप्लाई किया तो हमारे पास जब इसको प्ले करेंगे तो हमारी जो फेड इन है वो इस तरह वीडियो जो है वो आहिस्ता आहिस्ता ब्लैक होती ख़त्म हो जाएगी। तो इसके बाद अगर हम देखें तो आप इस पर कई और चीज़ें भी अप्लाई कर सकते हैं, रोटेट कर सकते हैं, वीडियो को एनिमेट कर सकते हैं, यानी कि वीडियो को किस तरह वीडियो एंटर होगी वो भी आप इस पर अप्लाई कर सकते हैं। पहले इसको जूम इफेक्ट इस पर अगर ऐड करते हैं तो क्या होगा, आपने यहाँ पर क्या करना है, जूम यहाँ पे एनिमेट में जाना है, start of the clip, zoom, और मैं करता हूँ जूम आउट 150% टू 100%। अगर मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया, अभी इस सेटिंग्स को देख लें, animate, start of the clip, zoom और उसके बाद जूम आउट 150% टू 100%। अब क्या होगा ये देखें, अभी पहले स्क्रीन बड़ी होगी, उसके बाद वो स्क्रीन जो है वो आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाएगी, ठीक है। यहाँ से आप ये चीज़ें अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप इसको करते हैं, अभी इसको मैं चेंज करके एनिमेट को एनिमेट में जाता हूँ और जूम कर देता हूँ, जूम इन, तो आप देखें कि पहले स्क्रीन जो है हमारी छोटी होगी और वो सामने आएगी, ठीक है। इस तरह ये फेड की वजह से आपको पता नहीं चल रहा, मैं फेड को अभी डिसेबल करके आपको एक दफ़ा प्ले करके दिखा देता हूँ। ये देखें, ये हमारे पास इसमें वर्किंग होगी, ठीक है। ये इस तरह आप कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके बाद आ, हमारे पास और भी यहाँ पे रोटेट की ऑप्शन है, लेआउट की ऑप्शंस हैं, ये हमारे पास है टाइम की ऑप्शन है। आप टाइम को जो है वो फास्ट या ज़्यादा स्पीड कम या ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से आप अपनी वीडियो की स्पीड को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके साथ ही आप जो है वो वॉल्यूम को अपने जो है वो कम कर सकते हैं या ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से आप रीसेट कर सकते हैं अपने वॉल्यूम को या कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे अपने वॉल्यूम का लेवल कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेवल अप टू हंड्रेड परसेंट, ठीक है। इंटायर अगर आप तमा, तमाम ऑडियो या तमाम वीडियो की लेवल को अप करना चाहते हैं, आवाज़ ज़्यादा करना चाहते हैं, तो आप इंटायर वीडियो के लिए यहाँ से वॉल्यूम को अप कर सकते हैं। अगर आप अपनी वीडियो का सेपरेट करना चाहते हैं ऑडियो, यानी कि आप वीडियो से ऑडियो को अलग करना चाहते हैं, आपने सेपरेट ऑडियो, यहाँ पे आपने राइट क्लिक की, सेपरेट ऑडियो पे क्लिक की और यहाँ से आपने क्या करना है, सिंगल क्लिप पे आपने क्लिक करनी है। तो हमारे पास देखें कि तमाम की जो ऑडियो है वो यहाँ पे सिंगल क्लिक करने से हमारी जो ऑडियो है वो मेरे नीचे ट्रैक में आ गई, ठीक है। यहाँ पे नीचे ट्रैक में हमारे पास ऑडियो उसकी आ गई है। आप इसको क्या कर सकते हैं कि सिंपल आप इस ऑडियो को रिमूव कर सकते हैं। अगर आप इसको रिमूव करेंगे तो हमारी जो ऑडियो वीडियो का वॉल्यूम है वो ख़त्म हो जाएगा। आप इसी तरह अपनी वीडियो के बैकग्राउंड पे म्यूज़िक अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी म्यूज़िक जो है वो आप प्रोजेक्ट फाइल में जाएँ, यहाँ से आपने इंपोर्ट फाइल पे क्लिक करनी है और जो भी आपको म्यूज़िक आपका पसंद का है आपने यहाँ पे इंसर्ट करवा लेना है। अभी मैं आपको म्यूज़िक जो है वो कोई यहाँ से ऐड करके फ़ाइल दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैं चैनल वर्क पे आया, वीडियोज़ पे आया, यहाँ पे मैं इस म्यूज़िक को ऐड करना सिखा देता हूँ, एडिशन। तो ये मैंने इस म्यूज़िक को सिंपल पकड़ा जिस तरह और इसमें नीचे नीचे ट्रैक वाले में ऐड कर दिया और इसका वॉल्यूम जो है वो आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, जिस तरह मैंने आपको ऑलरेडी बताया। यह हमारे पास आ गया म्यूज़िक, आप इसका वॉल्यूम जो है वो कम ज़्यादा यहाँ से इजीली कर सकते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा ट्यूटोरियल जिसमें मैंने आपको काफ़ी चीज़ों के बारे में सिखा दिया है openshot में। तो इसके बाद हमारे पास आपने क्या करना है कि अगर आप इसको एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो आपने एक्सपोर्ट पे आके क्लिक करनी है। जी हाँ गाइस, तो जैसे ही आप एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे आपने एक्सपोर्ट पे क्लिक की, हमारे पास फाइल का नेम आप यहाँ से लिख सकते हैं, जिस तरह मैं लिख देता हूँ how to एडिट वीडियोस, ये मैंने टाइटल दे दिया। इसके बाद आपने फ़ाइल सेलेक्ट करनी है कि आप किस जगह सेव करना चाहते हो। मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ फोल्डर एफ और यहाँ पे मैं अपनी फ़ाइल को सेव करवाना चाहता हूँ, ठीक है। तो गाइज़ यहाँ पे आपने प्रोफाइल सेलेक्ट करनी है, आपने यहाँ पे करना है वेब, ठीक है। वेब में हमारे पास है, यहाँ पे आप यूट्यूब एच डी कर सकते हैं। यूट्यूब एच डी आप कर लेंगे तो हमारे पास टेन एटी ये खुद ही सेटिंग्स कर देगा, ठीक है। यूट्यूब एच डी को आपने सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ पे आपने वेब करना है और यहाँ पे सॉरी आपने वेब किया, यहाँ पे नीचे आपने करना है यूट्यूब एच डी और इसके बाद आपने इसके फ्रेम रेट को भी ज़्यादा कर लेना है। फ्रेम रेट आप इसका यही रहने दें या यहाँ पे आपने फ्रेम रेट को हाई कर लेना है, ठीक है। इसको मैं कर देता हूँ हाई, आपने क्वालिटी को हाई कर लेना है, फ्रेम रेट को आपने थर्टी पे सेट कर लेना है। यहाँ पे नीचे देखें तो हमारे पास ये फ्रेम रेट थर्टी हो गया, हाई हो गई क्वालिटी, और इसको आपने एक्सपोर्ट पे क्लिक करनी है तो हमारी जो फाइल है वो एक्सपोर्ट होना शुरू हो जाएगी। इसके बाद अपनी वीडियो को अपलोड कर सकते हैं। तो गाइस यही था आज के इस वीडियो में। अगर आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thanks for watching this video. अल्लाह हाफिज़।